नमस्कार, आज हम लोग पढ़ेंगे बाल लीला। ये जो रचना है सूरदास जी की रचना है। इसमें संत कवि सूरदास जी कृष्ण के आराध्य और उनकी लीलाओं का बड़ा ही मार्मिक पद लिखा है। तो इस पद का मैं व्याख्या सहित आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। चलिए अब हम चलते हैं बाल लीला कविता की ओर। मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, भोर भई गैयन के पाछे, मधुवन मोहे पठायो। चार पहर बंसी बट भटको, साँझ परे घर आयो। मैं बालक बहियन को छोटो, छीकहु केहू विधि पायो। ग्वाल बाल सब बैर परे हैं, बर बस मुख लपटायो। तू जननी मन की अति भोरी, इनके कही पतियायो। जी तेरी कछु भेद उपजहें, जानी परायो जायो। यह लो अपनी लुटकी कमरिया, बहुत ही नाच नचायो। असुर दास तब बिहंसी जसोदा, लो उरकंठ लगायो। मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो। ये जो रचना है सूरदास की है। बाल कन्हैया थोड़े बड़े हो गए हैं और अपने संगी साथी के साथ खेलते हैं। आस पड़ोस की ग्वाला बालाएं यशोदा मैया के पास यह उलाहना देने जाती है कि तेरे पुत्र ने मेरे माखन को चुरा कर खा लिया। यशोदा मैया के मन को ठेस पहुंचती है, वह तिलमिला उठती है और बाल कन्हैया के इस आचरण पर बड़ा दुख प्रकट करती हुई वह कन्हैया को डांटने लगती है। और छोटा सा कन्हैया माँ को अपनी तुतली सी बोली में सफाई देता है, कहता है, मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, मैया मैंने माखन नहीं चुराया। अब देखो ना माँ, तू तो भोर होते ही गाँव के साथ मुझे जंगल मधुबन भेज देती हो। मैं तो सुबह से शाम तक उन गायों के पीछे पीछे भटकता रहता हूँ और फिर शाम ढलने पर ही वापस आता हूँ। फिर देखो ना माँ, मेरे हाथ में तो छोटे छोटे हैं, मेरे जो हाथ हैं वो मैया छोटे छोटे हैं, फिर छीके तक मेरी बाह कैसे पहुंचेगी। छीका जो ऊंचाई पर लटका है, ये ग्वाल बाल मुझे वैर, भेदभाव और दुश्मनी करते हैं। इन्होंने माखन स्वयं चुरा कर खाया और जबरदस्ती मेरे मुंह में लपेट दिया ताकि मैं ही पकड़ा जाऊं। और फिर माँ तू ही कितनी भोली भाली है कि इनकी बातों को तुमने सच मान लिया। मुझे तो अब लगता है कि तुम्हारे मन में भी कुछ खोट या भेद पैदा हो गई है। बार बार जब किसी को उलहना पड़ती है तो माँ संकोच में पड़ जाती है। उसी प्रकार यशोधरा मैया भी संकोच में है। कृष्ण जी समझाते हैं, क्योंकि मैं तेरा बेटा हूँ, तू जननी है मेरी जन्म देने वाली माँ, तू कोई और नहीं है। फिर कन्हैया तमक कर रुष्ट हो जाते हैं। यशोदा मैया को कहते हैं, तू अपनी यह लुट की कमरिया, कहते हैं ले लो और काली कंबल ले लो, तूने माँ मुझे बहुत सताया है, आगे से मैं तेरी कोई बात नहीं मानूंगा। कन्हैया के इस बाल रूप और कौतूहल को माँ यशोधरा के मन पसीज जाता है और वह कन्हैया को गोद में उठा कर अपने गले लगा लेती है। इसका भावार्थ यही है। आप ये वीडियो न्यू Education Point के तरफ से देख रहे थे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।